आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ शीर कुर्मा की रेसिपी एक बहुत ही टेस्टी डिजर्ट है और खासकर के ईद के मौके पे इसे बहुत ही जादा बनाया जाता है आप इसे घर में बहुत ही असानी से बना सकते हैं बस कुछ चीजों के साथ चलिया ये देखते है किनखी चीजों की जबत होगी हमें शीर कुमा बनाने के लिए हमें चाहिए होगा इलाची पाउडर एक चमच्छ घी हमें चाहिए होगा दो बडे चमच्छ यहाँ मैंने लिया है 15 ग्राम किश्मिश केसर के 10 से 12 स्टेंड मैंने दूद में भीगों के रखे हैं यहाँ मैंन कुछ ड्राइ फॉट्स लिये हैं, जिने मैंने पानी में छार से पांच भिंटे के लिए भीगो दिया था और उसके बाद बहुत अच्छे से चौप कर लिया है, यहां मैंने लिया है पिस्ता , 15 ग्राम , 15 ग्राम बादाम का छिलका मैंने उतार के इस तरह से कट कर लिया है, य यहां मैंने फुल फैट मिल्क यूज किया है आप चाहे तो कोई सा भी बिल्क यूज कर सकते हैं लेकिन फुल फैट मिल्क यूज करने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है सेवया मैंने यहां लिया है 150 ग्राम एक कप के करीब है इस तरह की सेवया आपको मार्केट में मिल जाएंगी यह लंबी लंबी होती है से तोड़कर इस तरह से क्रश कर लिया हुए ने सबसे पहले पैन में हम डालेंगे एक चंब घी इसमें हम आड कर देंगे अपने सारे ड् कि अपने के लिए हमारा ड्राइफूट बहुत अच्छे से भून गया है अब इसमें में आड कर देंगे किश्मिश और इसे चाली से पचास से के लिए बस हम भूनेंगे अच्छे से भून गया है गया सॉफ कर लेते हैं निकाल लेते हैं इसे हम पैन में वापस से डालेंगे एक चंब घी और अपनी सेवई को मिसमें भून लेंगे सेवई को हमें तब तक भूनना जब तक इस पे ब्राउनिश तक कलर ना आ जाए पर ध्यान रहे हमें बीच पीच में इसे चलाते रहना है ताकि हमारी सेवई जले ना और फ्रेम को मीडियम ही रखेंगे हमारी सेवई बहुत अच्छे से भून चुकी है यह देखिए बहुत अच्छा कलर आ गया है बहुत जादा इसका कलर डाग भी नहीं करना है इतना ही कलर हमें इसका करना है अब इसे हम निकाल लेते हैं एक गहरे पैन में हम दूर ले लेंगे और इस पे हम एक उबाल आने देंगे दूर में एक उबाल आ चुका है इसमें अब हम एट कर देंगे अपने सारे ड्राइब फूट्स थोड़ा सा बचालूंगी मैं गार्निशिंग के लिए इसे अब हम पांच मेंट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि दूर रिड्यूज हो जाए इसमें अ कर देंगे अपना सेवाई साथ ही में आट कर देंगे कंडेंज मिल्क अब इसे हम स्लो फ्लेम पे परकाएंगे दस मिल्क के लिए बिच बिच में आप चेक करते रहें ताकि यह उबलेना या फिर नीचे पकड़ेना दस मिल्क हो चुके हैं यह देखिए हमारा शी कुर्मा हमारी सेवाई और ड्राय फूट बहुत अच्छे से पक चुका है यह देखिए और रिड्यूज हो चुका है हमारा मिल्क भी बहुत अच्छे से गाढ़ा हो गया हमारा सेवाई अब इसका गैस अब आफ करते हैं इसमें आड कर देंगे अपना इलाइची पाउदर और यह क केसर यूज नहीं करना चाहते तो आप इसकी जगा केवडा एसेंस भी डाल सकते हैं चार से पांच मून या फिर आप इसे प्लेन भी रख सकते हैं या ऐसी भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में तो हमारा शेल कुल मा विलकुल रेडी है अब हम इसे रूम जाओं है तो इसमें आप से वहियों की क्वांटेटी बढ़ा भी सकते हैं अगर आपको ज़ाधा से वहिया पसंद है या आप डॉय फूट की कांटिटी घटा भी सकते हैं अगर आप डाय फूट जादा नहीं पसंद तो आप इसे अपने हिसाब से एज़स्ट करके जैसे बना सकते हैं तो अब कर लेते हैं इसे रेफ्रिजरेट एक घंटे के लिए एक घंटा हो चुका है हमारा शेर कुर्मा बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है और ये काफी गाढ़ा भी हो चुका है ये देखिए पहले से अब इसे गाणिश कर लेंगे थोज से तो लीजे बनकर तयार है हमारा शेर कुर्मा इसकी रेसिपी आप घर में जरूर चाय करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें